Hello students and welcome back to your own channel Singh creations education. और आज की ये वीडियो सभी CBSE board exam देने वाले स्टूडेंट्स के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इस वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं CBSE के द्वारा जारी किए गए एक नए सर्कुलर के बारे में जो कि सभी स्टूडेंट्स के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो आप इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखिए। वीडियो पसंद आती है तो लाइक और शेयर करना ना भूलें। चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए। तो वीडियो को शुरू करते हैं। आप सभी जानते हैं कि हर साल CBSE के जो एग्जामिनेशन होते हैं उसमें कोई ना कोई प्रॉब्लम ज़रूर आ जाती है और आप सभी ये भी जानते हैं कि जो एग्जामिनेशन जो बनते हैं, जितने भी आपके क्वेश्चन पेपर्स बनते हैं वो ह्यूमंस ही बना रहे हैं और गलतियां होना बिल्कुल स्वाभाविक है। तो गलतियां जब होती हैं ना तो उन गलतियों को टाइम पर रिपोर्ट करना ज़रूरी है। ऐसे कई क्वेश्चंस आते हैं, किसी ना किसी एग्जाम में ऐसा क्वेश्चन निकल ही आता है जो कि गलत प्रिंट हुआ होता है या फिर उसके अंदर कोई ना कोई गलती होती है। तो इस चीज़ से रिलेटेड CBSE ने एक सर्कुलर जारी किया है, observation on question paper 2023। Okay, तो चलिए हम देखते हैं कि इस पर्टिकुलर सर्कुलर में CBSE ने क्या कहा है। CBSE ने सभी स्कूल के हेड्स को, यानी कि आप सभी के प्रिंसिपल्स को ये लिखा है कि बोर्ड एग्जामिनेशन जो है क्लास टेंथ और क्लास ट्वेल्थ दोनों के ही फिफ्टींथ फेब से जो है स्टार्ट हो चुके हैं और हर साल स्कूल्स को रिक्वेस्ट ये की जाती है कि भाई अपने अपने ऑब्जर्वेशंस या फिर जो भी इशू उनको आए हैं एग्जामिनेशन में उसे वो CBSE को भेजें on the question paper on the website OECMS। ये एक लिंक है जहां पर सभी स्कूल्स को भेजना होता है कि आखिर किस क्वेश्चन पेपर में क्या गलती है। तो स्कूल्स जो है ना इस चीज़ को गलत तरीके से ले गए हैं और उन्होंने CBSE को इस बार काफ़ी गुस्से में, CBSE जो है काफ़ी गुस्से में आ गई है इस बार। उन्होंने ये कहा है CBSE ने कि स्कूल्स जो हैं वो जो भी ऑब्जर्वेशन सेंड कर रहे हैं, देखो कोई भी गलती किसी भी क्वेश्चन में होती है तो बच्चे उसे पहचान कर टीचर्स को बताते हैं और टीचर्स की रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है कि वो आगे CBSE को ये चीज़ बताएं। लेकिन जो स्कूल्स हैं, जो टीचर्स हैं, जो स्कूल यहाँ पर सेंड कर रहे हैं ऑब्जर्वेशन, वो कुछ इस तरीके से कर रहे हैं कि अलग-अलग ईमेल आईडी से सेंड कर रहे हैं which is not meant for the purpose. तो अपनी स्कूल की आईडी से ना करके अपनी प्राइवेट आईडीज़ या फिर कोई डिफरेंट आईडीज़ से CBSE को मेल किया जा रहा है, जो कि गलत है। उसके बाद जिससे ये पता नहीं चल रहा है कि आखिर किस स्कूल ने ये जो रिक्वेस्ट है वो सेंड की है या फिर किसकी तरफ से ये ऑब्जर्वेशन सेंड की गई है। उसके बाद ऑब्जर्वेशन जो है वो it is sent after several days. आज एग्जामिनेशन हो गया, आज के तीन से चार दिन के बाद वो रिक्वेस्ट सेंड की जा रही है कि भाई इस इस दिन को ये एग्जामिनेशन हुआ था और इसके अंदर ये ये गलतियां हैं। तो ये चीज़ CBSE बोल रही है कि बिल्कुल गलत है, अगर आज एग्जामिनेशन हुआ है तो इतने दिनों के बाद भेजे गए ऑब्जर्वेशन को एक्सेप्ट नहीं किया जाएगा।
उसके बाद observation sent are vague and not clear, जो भी ऑब्जर्वेशन सेंड किए जा रहे हैं वो ठीक नहीं है और क्लियर तरीके से सेंड नहीं किए जा रहे। CBSE ने यहाँ पर एग्जाम्पल भी दे दिया है that the question is not correct, यानी कि जो स्कूल्स हैं वो उन्हें जो मेल कर रहे हैं उसमें ये तो लिख रहे हैं कि ये क्वेश्चन सही नहीं है, लेकिन वो ये नहीं बता रहे हैं कि इसमें क्या सही नहीं है, what is not correct, uh, in this question, it is not mentioned. ठीक है, तो CBSE ने ये तीन प्रॉब्लम्स बताई हैं जो कि स्कूल्स कर रहे हैं, उन्हें इस चीज़ पर ध्यान देना होगा, तभी जो है हर बच्चे को उसके मार्क्स जो है वो मिल सकते हैं, क्योंकि आप सभी जानते हैं कि एक एक मार्क के लिए आप सभी कितनी ज़्यादा पढ़ाई करते हो और अगर क्वेश्चन ही गलत आ जाता है तो आपके मार्क्स कितने ज़्यादा रिलाई कर जाते हैं आपके स्कूल के एक मेल पर। तो यहाँ पर CBSE ने उसकी कहीं ना कहीं जो भी प्रॉब्लम है उसका एक सॉल्यूशन ये दिया है कि ऑब्जर्वेशन जो भी आप सेंड करोगे वो अपलोड होगी, आप नहीं आपके स्कूल से जो सेंड होगी वो होगी O E C M S portal पर। उसके बाद टू क्लैरिफाई द इशू, अगर ज़रूरत पड़ी तो उस इशू को क्लैरिफाई करने के लिए उन डिटेल्स को सेंड किया जाएगा एक ईमेल पर जो स्पेशली इसी पर्पस के लिए बनाई गई है, क्यू पी यानी कि question paper observation at the rate C B S E Shiksha dot in. उसके बाद थर्ड जो पॉइंट है उसमें CBSE कहती है observation should be sent on the same day the examination is conducted. ऐसा नहीं होना चाहिए कि चार से पाँच दिन के बाद ऑब्जर्वेशन सेंड की जा रही है कि इस क्वेश्चन पेपर में ये गलत है, उसे CBSE बिल्कुल भी टॉलरेट नहीं करेगी। सेम डे जिस दिन वो एग्जामिनेशन हुआ है उसी दिन उस ऑब्जर्वेशन को सेंड करना जरूरी है। अगर कोई भी ऑब्जर्वेशन क्लियर नहीं हुई, ठीक है, ये नहीं बताया गया कि इसके अंदर क्या दिक्कत है, क्या चीज इसके अंदर गलत है, एक चीज ये, and not received on time, अगर टाइम पर रिसीव नहीं हुई, सेम डे जिस दिन एग्जाम है उस दिन रिसीव नहीं हुआ, then not in compliance with this instruction issued by the CBSE और vague, no action will be taken by the board. CBSE board कहता है कि जो तीन चीजें हमने तुम्हें बताई हैं, जो तीन सॉल्यूशंस यहाँ पर दिए गए हैं, अगर उन्हें फॉलो नहीं किया गया और अगर क्लियर नहीं हुआ ऑब्जर्वेशन या टाइम पर रिसीव नहीं हुआ तो CBSE बोर्ड कोई भी एक्शन नहीं लेगी। ये अल्टीमेटम है सभी के लिए कि CBSE बोर्ड कोई एक्शन नहीं लेगी अगर इन सभी रूल्स को फॉलो नहीं किया गया। ओके, तो यही आप लोगों के लिए एक update है। I guess आप लोगों को काफ़ी ज़्यादा इन्फॉर्मेशन मिली होगी इससे। तो आप लोग अगर खुद नहीं भेज पा रहे, आप खुद मत भेजिएगा कोई भी मेल, उससे क्या होगा, CBSE हो सकता है उसे इतना आ, अच्छे से ना ले, यानी कि प्रोफेशनली ना ले, ज़्यादा इंपॉर्टेंट बेसिस पर ना ले। तो आपको क्या करना है, अपने पेरेंट्स के थ्रू या तो आप अपने स्कूल्स को मेल करा सकते हो, फिर अपने स्कूल से बोल सकते हो कि भाई इसमें ये क्वेश्चन सही नहीं है और मैं कह रहा हूँ या मैं कह रही हूँ कि इसके अंदर आंसर सही ये होना चाहिए, अगर आप कंप्लीटली श्योर है तो। उसके बाद आप लोग अपने स्कूल्स को बताएंगे और आपका स्कूल जो है उसी सेम डे आपको सेम डे ये काम करना है और वो वहाँ पर आगे उस रिक्वेस्ट को सेंड कर देंगे। तो I hope आप लोगों को अब सारी चीज़ें क्लियर हो गई हैं। अभी भी कोई भी डाउट है तो आप लोग नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हैं। Instagram Singh creation education पर भी आप हमें फॉलो करते हैं फॉर डेली अपडेट्स। तो guys thank you so much, have a good day, bye bye.